हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए न्यू लेसन का questions answer लेकर के आई हूँ। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख ही रहे होंगे, लेसन का नाम है वन वन भ्रमण। ठीक है, इस लेसन का मैंने आपको explanation vedio नहीं दिया है। अगर आपको उसका explanation vedio भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और जहाँ तक कि मैं आपको एश्योर करती हूँ कि ये questions answer रीड करने के बाद आपको explanation की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये लेसन बहुत ही इजी है। आप लोग मतलब खुद ही रीड करके समझ सकते हैं। बट फिर भी अगर कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूँ। तो चलिए देखते हैं, मैंने यहाँ पे, अ, क्वेश्चन नंबर 3 से आंसर आप लोगों के लिए बनाया है। क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 2 नहीं दिया है, वो शॉर्ट क्वेश्चन है तो वो आप खुद ही कर सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 3 का पहला क्वेश्चन है, अ, कक्षा, अ, कक्षा अध्यापकों के द्वारा वन भ्रमण पर जाने की घोषणा करने पर विद्यार्थियों में क्या प्रतिक्रिया हुई। ठीक है, अ, कक्षा, इसका आंसर है, कक्षा अध्यापकों के द्वारा वन भ्रमण पर जाने की घोषणा करने पर विद्यार्थियों में खुशी की लहर दौड़ गई। विद्यार्थियों में केवल एक ही बात की चर्चा होती थी कि वन भ्रमण के लिए कहाँ जाया जाए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 है 3 का, भ्रमण पर जाने के लिए विद्यार्थियों को क्या-क्या निर्देश दिए गए। ठीक है, तो इसका आंसर है, भ्रमण के लिए जाने से पहले विद्यार्थियों को अपने साथ ले जाने वाली सामग्री की सूची बनाने के लिए कहा गया। उन्हें यह बात, यह बता दिया गया कि अपने साथ ले जाने वाली वस्तुएं विद्यार्थी स्वयं लेकर आएंगे। इसके अलावा उन्हें मोबाइल फ़ोन और कैमरा साथ ले जाने के लिए मना किया गया। ठीक है, इसके बाद हमारा 3 का ग है, अ, अ, पवन कौन है, उसमें क्या-क्या अवगुण है। ठीक है, तो, अ, पवन पंखुड़ी का भाई है, वह 9वीं कक्षा में पढ़ता है, उसमें अनेक अवगुण हैं। वह बहुत कम पढ़ता लिखता है, सुबह देर तक सोते रहता है और अपनी, अ, झूठी, अ, जूठी बर्तन, जो वो खाना खाता है उसका जो जूठा बर्तन होता है वह भी नहीं धोता। वह अपनी बहन पंखुड़ी, अ, से भी हमेशा झगड़ता रहता है। ठीक है, मतलब कि वो जो पवन है वो एकदम ही पढ़ता लिखता नहीं है, प्लस कि वो जो खाना खाता है उसकी जो जूठी बर्तन होती है वो भी वो खुद नहीं धोता और प्लस अपनी छोटी बहन से लड़ता झगड़ता है। ठीक है, इसके बाद 3 का घ है, माँ पंखुड़ी और पवन के बीच हो रहे झगड़े को कैसे शांत करती है। तो इसका आंसर है, माँ पंखुड़ी और पवन को मिठाई, बिस्किट तथा, अ, अपने, अ, बागान के केले के गुच्छे से 2-4 पके केले तोड़कर देती थी और दोनों का झगड़ा शांत कराती थी। ठीक है, इसके बाद तीन का अंग है बन सॉरी भ्रमण पर ले जाने के लिए आवश्यक वस्तुओं की एक सूची तैयार कीजिए, ठीक है। तो इसका आंसर है भ्रमण पर जाने के लिए, भ्रमण मतलब कहीं आप घूमने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चैप्टर एक्चुअली बच्चों को जब हम लोग कहीं आउटिंग लेकर के जाते हैं, आ, किसी आ, मतलब चिल्ड्रंस डे हो या कुछ भी आ, मतलब छुट्टियों से पहले जब हम लोग बच्चों को कहीं पार्क में ले जाए लेकर के जाते हैं या किसी ऐसे पर्यटक स्थल पर जहाँ पे बच्चे कुछ मतलब बाहरी चीज़ों को देख करके कुछ सीख सके, कुछ नया उस उनको नॉलेज हो सके, ठीक है। तो यहाँ पे ये चैप्टर उसी पे बेस्ड है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। भ्रमण पर जाने के लिए आवश्यक वस्तुओं की सूची इस प्रकार है। एक बड़ी और एक छोटी डायरी, फिर कपड़े के जूते, टोपी, पतला गमछा, दवाइयाँ, टॉर्च लाइट, सूती कपड़ा, कलम आदि। अकॉर्डिंग टू दिस चैप्टर ये वाला आंसर दिया है मैंने, ठीक है। इसके बाद तीन का च है, मैं भ्रमण पर नहीं जाऊंगा, पवन ने अपनी माँ से ऐसा क्यों कहा? पवन कभी अपना काम स्वयं नहीं करता था, स्वयं नहीं करता था। जब पंखुड़ी ने भ्रमण पर जाने से पहले अपना सारा काम, अपना सारा सामान ठीक कर लिया और पवन ऐसा नहीं कर सका तो उसने माँ से कहा कि मैं भ्रमण पर नहीं जाऊंगा, ठीक है। इसके बाद तीन का छः है, पंखुड़ी ने घड़ी में अलार्म क्यों लगाई थी? पंखुड़ी को भ्रमण पर जाने के लिए सुबह जल्दी उठना था, इसीलिए उसने अलार्म लगाई थी, ओके। इसके बाद तीन का ज है, शिक्षकों ने भ्रमण पर जा रहे विद्यार्थियों में से किन किन विद्यार्थियों को क्या क्या दायित्व सौंपे, ठीक है। तो इसका आंसर है, शिक्षकों ने सबसे पहले छात्र छात्राओं के बीच से एक नेता का चयन किया। छात्र छात्राओं की गिनती और उनकी असुविधाओं पर ध्यान देने का दायित्व पंखुड़ी और विदिशा को दिया गया। विद्यार्थियों के बीच लंच पैकेट एवं पानी की बोतल बोतलें बांटने का दायित्व सौरभ और आफ्ताब को दिया गया। इसके बाद तीन का झ है, ऑक्सीजन हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? तो ऑक्सीजन आप लोगों को पता ही है, बिना ऑक्सीजन हम लोग जी जीवित नहीं रह सकते, प्राणी को ऑक्सीजन चाहिए ही, ठीक है। तो इसका आंसर है, ऑक्सीजन मनुष्य को स्वस्थ और जीवित रखता है। कोई भी जीव बगैर ऑक्सीजन के जीवित नहीं रह सकता। हम लोग जो सांस लेते हैं वह ऑक्सीजन गैस ही होती है।
इसके अलावा तीन का न्य है, सेल्फ सर्विस का आशय क्या है? ठीक है, तो सेल्फ सर्विस अंग्रेजी भाषा का शब्द है। इसका अर्थ है अपना काम स्वयं करना, जैसे खाना खाने के बाद अपना बर्तन स्वयं धोना, बिस्तर से उठने के बाद उसे खुद ठीक करना तथा रात को सोने से पहले अपना बिस्तर स्वयं लगाना आदि। ठीक है, इसके बाद तीन का ट है, पंखुड़ी ने तीनों लड़कों की ओर से किन शब्दों में माफ़ी मांगी? ठीक है, तो पंखुड़ी ने माफ़ी मांगते हुए कहा, इस इसके लिए हम बहुत दुखी और क्षमा प्रार्थी है। हमारे तीन भाइयों ने नीची हरकत करके हमारे आशाओं पर पानी फेर दिया है, परंतु तीनों की गलती की सज़ा सभी विद्यार्थियों को देना उचित नहीं है। इन तीनों की सज़ा यह होगी कि सभी विद्यार्थियों के साथ इन्हें भ्रमण पर नहीं ले जाया जाए। ठीक है, इसके बाद तीन का ठ है क्वेश्चन, भ्रमण पर जाने से पहले माता-पिता ने पंखुड़ी और पवन को क्या समझाया? ठीक है, तो पंखुड़ी के पिताजी ने समझाया कि शिक्षकों का साथ मत छोड़ना, उनकी आज्ञा का पालन करना। उसके बाद पंखुड़ी की माँ ने उन्हें यह समझाया कि वन भ्रमण से बहुत सी बातें सीखी जा सकती हैं, जितना चाहो सीखने की कोशिश करना तथा अपनी अपनी चीज़ें संभाल कर रखना। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है तीन का, आ, तीन का ड, काजीरंगा को गेंडों का निवास स्थान क्यों कहते हैं? तो इसका आंसर है, आ, इसका आंसर है गेंडे संसार के सभी स, सभी जंगलों में पाए जाते हैं, परंतु असम के काजीरंगा में एक सींग वाला गेंडा विशेषकर पाया जाता है तथा यहाँ बड़ी संख्या में गेंडे पाए जाते हैं, इसीलिए काजीरंगा को गेंडों का निवास स्थान कहा जाता है। ठीक है, तो ये मैंने आज आपके लिए सिर्फ थ्री का क्वेश्चन यहाँ पे आ, मैं डाल लेकर के आई हूँ, जस्ट थ्री का। बाकी मैं फोर एंड फाइव का जो क्वेश्चन है, आंसर है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। ये लेसन थोड़ा लेंदी है, इसलिए मैंने पूरा सारा क्वेश्चन आंसर एक साथ ही पुट अप नहीं किया। बाकी का जो क्वेश्चन है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में दूंगी। और अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है अब तक, मैंने और भी बहुत सारे question answers and plus explanation दिए हैं, अगर वो सब आपने नहीं देखा है तो आप उसे भी देखें। और किसी भी लेसन का आपको अगर explanation चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और जितना जल्दी होगा मैं ग्रामर पोर्शन लेकर के आऊँगी। और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like share and subscribe ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।